केलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आज हम पार्कर पैन की अन्बॉक्सिंग करने जा रहे हैं तो देखिए किस तरह से आज हम पार्कर पैन की अन्बॉक्सिंग करेंगे तो आप यहाँ पर नीले कलर का एक विंटेज बिजाइन वाला नीला बॉक्स देख रहे हैं जी हाँ हम आज इसकी अन्बॉक्सिंग करेंगे पार्कर इस्टेबलिस इन 1888 जैसे कि आप देख रहे हैं यह काफी खूबसुरत नीले कलर का एक बॉक्स है इस पैन को फाउंडर जॉर्ज एस पार्कर के सम्मान में बनाए गया है जी हाँ दोस्तों यह है पार्कर डियो होल जी क्राफ्ट आफ ट्रैवलिंग यह पार्कर का एक लिमेटेड एडिजन पैन है जैसा कि आप देख रहे हैं यह एक लिमेटेड एडिशन पैन है इसके केवल 1300 1300 पीसेज बने हैं केवल तो यह और जो आप इसमें देख रहे हैं 227 यह इसका नंबर है के उन 1300 पैनों में से तो इस बॉक्स के अंदर हमको एक ब्लैक इंग मिली है साथ में और एक फाइब इंक कॉट्रेज मिला है और कुछ बुकलेट्स हैं इसके बारे में डिस्क्राइब कर रहे हैं इंडियन मार्केट में इस पैन की कीमत दो लाक रूपे से उपर की है दस कोड़ी है यह कि एक है यह बंदा वहका राहता सटर रगा है अवर्ड़ाइब कियों अ मना यह टुटाय। जैकम अनधर नजम फाइब लिगे लेधर यूर लेधर है चाफी शेया इस ने जटे उस्ने पडे फैन में गी इस पैन की निप 18 karat solid gold की है जिसमें एक compass को design किया गया है इस पैन की cap में 2 karat का lapis lazuli embedded किया गया है जो आप blue color का stone देख रहे हैं यह lapis lazuli है जौर्ड एस पार्कर वे दुनिया की यात्रा करते थे उनको explore करते थे यह maps उसी को mention करता है जो कि इस vintage box में दिखा गया है पार्कर के डिजाइनों पर यात्रा का स्परसूत से प्रभाव देखा जा सकता है इसी कारेंट इसका नाम डूफोल्ड क्राफ्ट ऑफ ट्रैवलिंग पांटेंट पैन रख गया है पार्कर छोटा मोटा पैन नहीं है यह प्रैंड है जैसे कि Apple का फोन है आपके हाथ में वैसे ही आपके कोट में या आपके सट के पॉकेट में अगर पार्कर का पैन है ना तो सेंव एल्यू है बहुत तो चलिए दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं एंड करता हूं तो मेरे चैनल को प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज बेल का आइकन दबाना ना भूलिए बाबाई